नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Ganpati Dharma Sanmarg। मेष राशि वालों, सात नवंबर से बुध देव वक्री हो रहे हैं और ये वक्री बुध आपके जीवन में क्या करेगा हाल आपका, ये हम बताने की कोशिश करेंगे। देखिए, तेईस अक्टूबर को वृश्चिक राशि में बुध देव प्रवेश किए थे और यहाँ पर इकतीस अक्टूबर को वक्री थे। अब इसी वक्र अवस्था में चलते हुए सात नवंबर को बुध देव शाम में करीब चार बजे तुला राशि में प्रवेश कर गए। अब यहाँ पर 21 नवंबर को मार्गी होने के बाद फिर से 5 दिसंबर को वृश्चिक राशि में आएंगे। तो इतने समय में आपके जीवन में क्या इनका प्रभाव पड़ेगा इस बुध के वक्री चाल का, ये हम बताने की कोशिश करेंगे। मेष राशि वालों, आपके तीसरे और छठे भाव के स्वामी हैं बुध देव और इस समय आपके सप्तम भाव में रहेंगे। अब सप्तम भाव हमारे जीवन में होने वाली बड़ी साझेदारी का भी भाव है और साथ ही जीवन साथी का भी अगर हम देखा जाए तो सप्तम भाव से ही देखते हैं वैवाहिक जीवन। व्यावसायिक अगर आप पार्टनरशिप में करते हैं तो वो भी यहाँ से देखा जाता है। साथ ही विदेशी व्यापार भी सप्तम भाव से देखा जाता है। तो बुध के इस वक्री चाल का आपके सप्तम भाव पर सबसे अधिक प्रभाव भी पड़ेगा। यानी आप अगर वैवाहिक जीवन में हैं तो शादीशुदा जीवन में थोड़ी सी तनाव आ सकती है। अगर आप का पार्टनरशिप में व्यवसाय है तो यहाँ पर बहुत संभल कर चलना होगा और बिना मतलब के किसी से भी, चाहे आपका जीवन साथी हो या कहीं बाहर, किसी से वाद विवाद ना करें, क्योंकि यहाँ पर समस्याएं होने की संभावना बनती है। मिल बैठकर अगर बातें करते हैं, सुलझाते हैं तो आपको आपके लिए अच्छा रहेगा, वरना आपके व्यापार में समस्या के कारण घाटा भी हो सकती है। इसलिए कोई भी निर्णय लेते हैं तो बहुत सोच समझ कर लीजिएगा और संभव हो तो इस समय महत्वपूर्ण निर्णय अकेले मत लें, बल्कि सबसे सलाह मशवरा करके लीजिए। क्योंकि यहाँ पर देखिए एक और चीज़ है कि छोटी यात्राएं भी होंगी और छोटी यात्राएं आपके लिए ज़्यादा अच्छी रहेंगी, क्योंकि लंबी यात्राएं में थोड़े कष्ट दिखते हैं, तो सावधानी भी रखना होगा और शत्रु विरोधी से इस समय सावधान रहिएगा। और साथ ही इसी इस समय धन के मामले में आपको बहुत संभल कर रहना होगा। ना किसी को उधार दें, ना किसी से उधार लें, यानी धन के मामलों में बिल्कुल संभल कर रहें। और आपको तो पता ही है, बुध जो राजकुमार ग्रह है, हमारी वाणी, हमारी बुद्धि, सबका अच्छा और बेहतर बुध देव ही बनाते हैं और इनके चाल के प्रभाव के कारण जीवन में बदलाव भी आते हैं। तो ऐसे में आप सिर्फ एक ही काम करना है आपको कि पैसे कौड़ी के मामले में सावधानी रखनी है और यात्रा के समय भी सावधान रहना है, किसी से झगड़े लड़ाइयाँ वाद विवाद नहीं करनी है। उपाय के तौर पर गाय के गोबर के जो कंडे होते हैं ना, उस पर लोबान या फिर गूगल जलाएं और पूरे घर में धुआं करें।